जब मैंने फ़िल्म प्रोडक्शन हाउस के लोगोज़ की ये सीरीज़ शुरू की थी तो न्यू थिएटर्स के लोगों के विषय में कई लोगों से पूछा, मगर ज़्यादा कुछ पता नहीं चला। और फिर मैंने अनूप जी से पूछा क्योंकि वो सिनेमा की गहरी जानकारी रखते हैं, पर इस विषय में उन्हें भी तब ज़्यादा जानकारी नहीं थी। पर उन्होंने अपनी तरफ से खोजबीन शुरू की। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं अनूप जी को बहुत बहुत शुक्रिया कहना चाहूँगी, जिनकी कोशिशों से ये जानकारी मुझ तक पहुँची और अब आप तक पहुँच रही है। इस इन्फॉर्मेशन का सोर्स है पिनाकी चक्रवर्ती की पुस्तक चलचित्रेर इतिहासे new theatres. Pinaki Chakraborty new theatres के संस्थापक बीरेंद्रनाथ सरकार के बेटे दिलीप सरकार के सेक्रेटरी रह चुके हैं। जब B N Sircar विलायत से इंजीनियरिंग की डिग्री लेकर लौटे थे और बतौर सिविल आर्किटेक्ट काम कर रहे थे, उन्हीं दिनों उन्हें कोलकाता में एक सिनेमा थिएटर बनाने का काम मिला। उसी दौरान फिल्मी दुनिया ने उन्हें अपनी तरफ खींचा और उन्होंने फिल्म बिजनेस में उतरने का फैसला कर लिया। B N Sircar ने बासंती कॉटन मिल मालिक के बेटों से दस बीघा ज़मीन खरीदी, जिस पर पूरा जंगल था। उस जंगल को साफ करा के वहां बनाया गया एक विशाल स्टूडियो न्यू थिएटर्स। कोलकाता के न्यू थिएटर्स की फिल्मों ने बंगाल में एक अलग कल्चर की शुरुआत की। रविंद्रनाथ ठाकुर, बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय, शरद चंद्र चट्टोपाध्याय जैसे बांग्ला लेखकों की रचनाओं पर बनी उन फिल्मों ने लोगों के दिलो दिमाग में एक खास जगह बनाई। न्यू थिएटर्स का माहौल कल्चरली इतना रिच था कि उसे मिनी विश्व भारती भी कहा जाता था। ये तो सभी जानते हैं कि उस शुरुआती दौर में फिल्में स्टूडियो के नाम से चलती थी और एक आम आदमी न्यू थिएटर्स की फिल्मों को Hathi Marka के नाम से ज़्यादा पहचानता था क्योंकि उसके लोगों में हाथी दिखाई देते हैं। न्यू थिएटर्स के लोगों को डिज़ाइन किया था यतीन्द्रनाथ सेन गुप्ता ने, जो बंगाल केमिकल्स लिमिटेड के पब्लिसिटी डिपार्टमेंट में कलाकार थे। बंगाल केमिकल्स लिमिटेड एक समय में बंगाल की बहुत मशहूर कंपनी थी। न्यू थिएटर्स के लोगों में एक श्लोक भी मिलता है जो न्यू थिएटर्स का मोटो था, जीवितांग ज्योतिरेतु छायाम। ये पंक्ति आचार्य सुनीति कुमार चट्टोपाध्याय के एक संस्कृत श्लोक से ली गई है, जिसका मतलब है लाइट इन्फ्यूजिंग शेडोज विद लाइफ। अंधकार में ज्योति जीवन का संचार कर रही है। जब आप गूगल पर न्यू थिएटर्स लोगो सर्च करेंगे तो ज़्यादातर आपको शुरुआत में ये लोगो दिखेगा। न्यू थिएटर्स के ग्रामोफोन रिकॉर्ड्स पर भी यही प्रतीक चिन्ह छपता था।
पर न्यू थिएटर्स की फिल्मों में दो तरह के सिंबल होते थे। एक तो ये जो फिल्म की शुरुआत में नजर आता है, इसमें दो सूंड उठाए हाथी एक दूसरे की तरफ मुंह किए हुए हैं और उनके माथे के ऊपर की तरफ श्लोक की पंक्ति लिखी हुई है। दूसरा लोगो है एक चिंघाड़ते हुए हाथी का चित्र, इसमें श्लोक की पंक्ति नीचे की तरफ है। ये लोगो न्यू थिएटर्स की फिल्मों के अंत में दिखाया जाता था। कुछ फिल्मों के अंत में जब ये लोगो आता है तो उसमें चित्र के बजाय जिंदा हाथी सूंड उठाता हुआ दिखाई देता है। न्यू थिएटर्स के इन दोनों ही सिंबल्स में हाथी महत्वपूर्ण है। हाथी यूं तो वैभव, संपन्नता और बुद्धिमत्ता का प्रतीक है, पर न्यू थिएटर्स के लोगों में इसे जगह मिली MGM की वजह से। मेट्रो गोल्डविन मायर्स लिमिटेड के लोगों में दहाड़ता हुआ जो शेर दिखाई देता है, कहा जाता है कि इसी से प्रेरित होकर न्यू थिएटर्स का लोगो बनाया गया, जिसमें शेर को हाथी से बदल दिया गया। और मुझे लगता है कि MGM के लोगों ने ही Sohrab Modi को भी प्रेरित किया होगा। आप देखें तो मिनर्वा मूवीटोन के लोगों में ग्लोब के ऊपर आकाश की ओर मुंह करता हुआ गरजता हुआ शेर है और MGM की तरह ही एमएम मिनर्वा मूवीटोन उकेरा गया है। दहाड़ता हुआ शेर ग्लोब पर ऐसे खड़ा है जैसे वो अपनी दहाड़ से सबको खबरदार कर देना चाहता हो, अपनी उपस्थिति दर्ज करा रहा हो। Sohrab Modi की आवाज़ और अदायगी में भी शेर की दहाड़ जैसी गरज और बुलंदी थी। शेर जंगल का राजा है, यानी शाही प्रतीक, और Sohrab Modi की फिल्में भी ज़्यादातर शाही राजसी बैकग्राउंड वाली होती थीं, ऐतिहासिक विषयों पर आधारित। तो बहुत मुमकिन है मेरा अंदाज़ा सही हो। अगर आप कुछ और जानते हो इस विषय में तो कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताइएगा। प्रतीक चिन्ह, सिंबल, लोगों की प्रेरणा कोई भी रही हो, मगर न्यू थिएटर्स और मिनर्वा मूवीटोन इन दोनों ही स्टूडियोज़ की फिल्म इतिहास में अपनी अपनी खास जगह है। इनके विषय में अधिक जानकारी पाना चाहें तो इन पर आधारित स्टूडियो इरा सीरीज के वीडियोस देख सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, कमेंट, शेयर करना मत भूलिएगा और चैनल पर नए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल भी ऑन कर लें ताकि आपको हर नए वीडियो की अपडेट मिलती रहे।